बाहरी किनारा और बहुत बढ़िया तरीके से सटप गया क्या वो रिवीव लेंगे बाहरी किनारा लगा फिर पीछे डाला आप कर रहे हैं कि लगा नहीं लगा अगर आपको मैंको नहीं बबादाला तो फिर तो रिवीव ले सकते कि बोट कंबार ऐसा होता है जहां पर बतार बलेबाज आपको पता नहीं चलता है जब आउटसाइड एज लगता है यह देखे अवास तो आया है और तुरा डीविएशन में नजर आया है निकल तो यह स्ट्रेट फॉर्वर्ड डिसिशन यह देखे बड़ा एज यह तो एक अच्छी रण नीती के चलता है मैंक अगरवाल तेरा रण मना के आउट में एक किस फेक भर क्लीन बॉल्ल शांदार गेंदी जिस तरीके से हवा में दिशा बदली अंदर आई बैटर पैट के बीच में वो गैप मिला एक बार फिर से काईल जेमिसन असरदार सावित हुए गुड लेंड के उपर गेंद गिरी उतना आरकत हुई नहीं है लेकिन बला और पैड के शतक बनाया बावन प्याउट वे असी पे दो भारा कि भारी किनारा पहले लगा बल्ले का किनारा और पीछे थे टॉम ब्लंडल के दस्ताने चौथी बार तिम साउधी ने भेज दिया है चेतेशर बुजारा को पवेलियन की तरफ बहुत अच्छी गेन है क्यूं बहुत अ जारा लगा अच्छी गेन अच्छी लाइन बढ़िया गेदवाजी पहली गें से एक तम सचेत नजर आये तिम साउधी एक सोचे पे गिरा भारत का थीसरा विकट इस बार कोई गुंजायश ही नहीं प्लेड ओन अजिंग के रहने कायल जेमिसन को पसंद है इंडिया के खि इस विकेट के उपर इस तरह आप शॉट नेकल सकते इस एंगल से आप बले को निचे नहीं ला सकते कि बाउंस है ने बिलकुल क्राइश चर्च हो साथ हैंटन हो या कानपुर हो कायल जेमिसन को पसंद है भारत के खिलाफ गेंदबाजी करना तीसरी सफाल ताउन के लिए रहाने पेंटीस पे आउट